ओके तो आज की स्वीडियो में हम बात करेगे एक न्यू विंडो एमुलेटर की जी हाँ गाइस तो आप सभी लोगों को पता होगा कि वैक्टर्स वीएम टीम गाइस दो एमुलेटर के उपर काम कर रही है पहला है वाइनक्स एमुलेटर दूसरा है पीएस त्री का एंटेश पर आज की स्वीडियो में मैं दिखाने वाला हूँ एंड यह वाइनक्स एमुलेटर कब तक रिलिज होने वाला है वो भी मैं आपको बताने वाला हूँ तो पूरा का इस वीडियो देखते रहिए वीडियो को इसकी मत करिए ठीक है ओके गाइस तो यह है वाइनक्स एमुल इसके control जो vectors VM में जो control है वैसे ही आपको इसके control देखने के लिए मिल जाते हैं अगर आप input bridge के control यूज़ करना चाहो तो उसको भी आप यूज़ कर सकते हो ठीकि इस वाले emulator में और developer RPCR3 को भी इसमें run करके दिखा रहे हैं shortcut यहां पर run करके दिखा रहे हैं देखो यह RPCR3 को shortcut में दिखा रहे हैं वह एंटेशन 3 नहीं है ठीकिए गैस एंटेशन 3 एक अलग से एप रहेगा तो एंटेशन 3 का में अलग से वीडियो डाल दूँगा पूरी information के साथ ठीकिए तो आज के studio में पूरा हम window emulator के उपर ही बात करेगी जो कि वाइनक्स emulator के उपर ठीक है तो वाइनक्स emulator आकर यह emulator कब तक हमको देखने को मिल सकता है तो चलिए मैं आपको बताता हूँ यहां पर developer ने क्या कहा है इस emulator को कब launch करने वाले हैं तो कितना टाइम लगेगा इस emulator को आने में तो यहां पर आप देख पर होगे तो इनकेसाथ काम करने वाले बंदे ने कहा है कि next, 20 दिन में हो सकता है या पुर Uranac month हो थो उतना इनको पता नहीं है तो इस महिने के 20 दिन में आ सकता है emulator या फिर next month आपको यह vinax emulator देखने को मिल सकता है ठीक है तो भी यह confirm release date नहीं है जो कि official developer नहीं बताया है ठीक है तो देखते हैं आगे क्या होता है जैसे कोई information मुझे मिलती है तो मैं आपको जरूर बता दूगा ठीक है वीडियो बना कर उमिद करता हूँ आपको यह वीडियो गाइस अच्छे लगी होगी वीडियो अच्छे लगी हो तो लाइक कर दो शेर कर दो चैनल को subscribe करना मत बोलना मैं मिलता हूँ आपको ऐसे पनी वीडियो में तब तक के लिए बाबाए झाल झाल